कि हाँ, जो क्लाइमेट चेंज पर वो बोलते हैं, जो एनिमल राइट्स को लेके जो बातें करते हैं, वुमेन राइट्स को लेके भी जो बातें करते हैं, वो भी उन बातों को मैं समर्थन करता हूँ, उसमें समस्या नहीं है। साथ में वो धर्म का घालमेल करता है, वो फिर लोगों को धर्म को रैशनल कर करके बताता है, वो गीता उपनिषद पढ़ाता है।
एक्चुअली वो दोनों चीज़ों को इंटीग्रेट कर दिए हैं, जोड़ दिए हैं कि अगर आप ये आपके अंदर।
ये गड़बड़ है ना, ये गड़बड़, ये गलत है। ये तो एक तरह से वो बात हो गई ना कि आप धर्म को एज़ अ ट्यूल इस्तेमाल कर रहे हो, ताकि लोगों को आप अपने साथ जोड़ सको। उनके साथ बहुत सारे जो लोग जुड़े हुए हैं, हमारी वीडियोज़ पर उनके कमेंट देखो ना आप। आज से 25-30 साल पहले 70s में वो बंदा इतना खुल के धर्म के ऊपर उसने अटैक किया है। आचार्य प्रशांत की हिम्मत है, उसका अगर 10% भी बोल जाए, आज की डेट में नहीं बोल पा रहा वो बंदा। मुझे इस बात को लेकर बहुत खुन्नस आती है उसके ऊपर। तुम पढ़े लिखे हो, तुमने आईआईटी कर ली, तुमने आईआईएम कर लिया, तुमने आईएएस निकाल लिया, तुमने दुनिया भर की किताबें पढ़ ली, उसके बाद भी तुम्हारी हिम्मत नहीं आ रही।
हाँ जी हरी।
जी नमस्कार सर, अ, आप सभी लोगों को शुभ संध्या।
नमस्कार।
पिछली बार आप लोगों से बात हुई थी मेरी आचार्य प्रशांत जी को लेकर, अ, उसको हम थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे। अ, जैसे कि मैं ये मतलब मैं उनके वीडियोस और भी मतलब अ, देखा था, खासकर मतलब वो महिलाओं के ऊपर या क्लाइमेट चेंज को लेकर पे मतलब बोलते हैं, मतलब जहाँ पे मतलब अ, जो धार्मिक बातें जहाँ पे नहीं है तो वहाँ पे तो उनकी बातें मुझे काफ़ी सही लगी हैं।
हाँ, ये ठीक है। मैंने ये अपनी वीडियो में भी, मेरी अगर आप वीडियो देखेंगे Arpit Explains चैनल पे पड़ी हुई है, तो उसमें मैंने बोला है कि हाँ, जो क्लाइमेट चेंज पर वो बोलते हैं, जो एनिमल राइट्स को लेके जो बातें करते हैं, वुमेन राइट्स को लेके भी जो बातें करते हैं, वो भी उन बातों को मैं समर्थन करता हूँ, उसमें समस्या नहीं है। लेकिन फिर एक चीज़ और भी हो जाती है ना कि भाई अच्छी-अच्छी बातें सारी, कोई भी जो धर्मगुरु आप उठाओगे एक्स वाई जेड, कोई हर किसी के में कुछ ना कुछ अच्छी बातें आपको मिल ही जाएंगी। कोई भी पूरी तरह से जालसाजी नहीं करता है, कुछ अच्छी बातें करनी ही पड़ती हैं कि तभी आप कहोगे ना भाई जब आप जब आपकी
लेकिन उससे मतलब बहुत लोगों को वो हो रहा है ना, मतलब आंखें, मतलब लोग उधर ध्यान नहीं देते थे।
हाँ, नहीं वो ठीक है, वो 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 ठीक है, लेकिन उसका जो फिर बुरा है, जो प्रभाव पड़ रहा है उसकी भी चर्चा होनी चाहिए ना उस हिसाब से। होता क्या है, क्या क्लाइमेट चेंज के बारे में केवल आचार्य प्रशांत हैं जिनकी वजह से लोगों को पता चला है, पहले लोगों को पता नहीं था? क्लाइमेट चेंज के बारे में न जाने कितने दशकों से वैज्ञानिक बोल रहे हैं, लगातार सोसाइटीज में बात, हमारे समाज में बातें चल रही हैं इस बारे में, और इसी तरह से ह्यूमन राइट्स के बारे में बातें चल रही हैं, इसी तरह से एनिमल राइट्स के बारे में भी लगातार चर्चाएं चल रही हैं। चलो ठीक है, एक आध्यात्मिक गुरु है जिसने कि इन विषयों को भी उठाया, मैं इस बात को अ, मानता हूँ कि ठीक है, चलो उन्होंने एक ऐसा काम किया, लेकिन बाकी जो उनका काम है, तो क्या मुझे कहीं कभी-कभी लगता है कि क्या ऐसा तो नहीं कि चलो क्योंकि कोई भी आदमी जब होता है, जब उसे अपनी आइडियोलॉजी आगे ठेलनी है, तो उसे कुछ मुद्दे ऐसे उठाने पड़ते हैं साथ में, जिससे कि वो ये बता सके कि भाई ये जो इस आइडियोलॉजी है, इसके जरिए वो ये इम्पैक्ट डालना चाहता है समाज, समाज में ये बदलाव लाना चाहता है, तो वो उसलिए वो उसको उठाए।
तुम कैसे हम यहाँ पे मतलब फिर गलत कर दें, मतलब वहाँ पे मतलब वो इतने मतलब पूरे प्रखर तरीके से इन सारी चीज़ों को कर रहे हैं मतलब क्लाइमेट चेंज और महिलाएँ और एनिमल क्रुएलिटी इन सब चीज़ों को।
जो, जो बड़े-बड़े जो वो सब कर रहे हैं, लेकिन आप ये बताएँ कि हाँ, आवाज़ है उस चीज़ की मैंने आपको
मतलब इस पे भी काफ़ी जोरदार उनका आवाज़ है। एक पेटा ऑर्गेनाइजेशन है उनके तरफ से भी उनको अवार्ड मिला उस चीज़ को लेकर।
हुँ, तो मैं उस चीज़ का समर मैं उस चीज़ का समर्थन करता हूँ, लेकिन वो जो धर्म के नाम पर जो घाल-मेल कर रहे हैं, जो युवाओं को गुमराह कर रहे हैं, उसको फिर क्या करा जाए?
नहीं, ठीक है वो
क्योंकि ये बात बड़ी अ, व- फिर मुश्किल हो जाती है क्योंकि एक ऐसा व्यक्ति जो कि इन एस- इस तरह के कॉज़ का समर्थन करता है, जो कि एक अच्छी चीज़ है, फिर साथ में वो धर्म का घाल-मेल करता है, वो फिर ल- लोगों को धर्म को अ, रैशनल कर-कर के बताता है, वो गीता उपनिषद पढ़ाता है।
एक्चुअली वो दोनों चीज़ों को इंटीग्रेट कर दिए हैं जोड़ दिए हैं कि अगर आप ये आपके अंदर
ये गड़बड़ है ना, ये गड़- ये गलत है। ये तो एक तरह से वो बात हो गई ना कि आप धर्म को ऐज़ अ ट्यूल इस्तेमाल कर रहे हो, ताकि लोगों को आप अपने साथ जोड़ सको। उनके साथ बहुत सारे जो लोग जुड़े हुए हैं, हमारी वीडियोज़ पर उनके कमेंट देखो ना आप, बिल्कुल एक लगेगा जो एक बिल्कुल क- कहते हैं ना कि एक ब्रेन वॉश जो व्यक्ति होता है, उस तरह के कमेंट्स होते हैं उनके।
मतलब उनका कहना है कि अगर कोई व्यक्ति अगर एथिस्ट है तो उसके अंदर प्रेम करुणा ये सब नहीं रह सकता। मतलब वो वो क्लाइमेट चेंज पे
क्यों नहीं रह सकती भाई, क्यों नहीं रह सकती? हम लोग जो यहाँ पर बैठ के चर्चा कर रहे हैं, हमारे अंदर करुणा है भाई, इसीलिए चर्चा कर रहे हैं। हम देखते हैं समाज के अंदर कि
हमारे अंदर क्रू- क्रूएल्टी थोड़ी है हमारे अंदर। हाँ जी, Arpit जी कंटिन्यू प्लीज़।
हम क्यों चाह रहे हैं कि लोगों के दिमागों से जातिवाद का ज़हर निकले, हम क्यों चाहते हैं लोग धर्म के अ, अंधविश्वासों से ऊपर उठें? इसीलिए तो चाहते हैं ना क्योंकि हमारे अंदर करुणा है, हम समाज को बेहतर देखना चाहते हैं। क्या एथिस्ट होने से करुणा थोड़ी खत्म हो जाती है? क्या एथिस्ट होने से कोई माँ, माँ नहीं रहेगी, कोई पिता, पिता नहीं रहेगा?
ये बहुत
मैं तो अगर अग- असल में मैं थोड़ा-सा ही क- कहना चाहूँगा इसमें भाई मैं और मेरे जैसे पता नहीं कितने सारे लोग और मुझे सुन- सुनने वाले भी पता नहीं कितने सारे लोग, वो तब एथिस्ट हुए हैं जब उनकी संवेदनाएँ उस लेवल पर पहुँची हैं, उनकी संवेदनाओं तक वो बात पहुँची है और अटैच हुए हैं वो भावनाओं से, भावनात्मक रूप से, तकलीफों से दूसरों की, जब उन्होंने महसूस किया है। मैं तो ये कहता हूँ कि भाई हम जैसे पता नहीं कितने सारे लोगों का और जहाँ तक मुझे लगता है कि ये अगर कोई शोध वगैरह हुआ तो सबसे पहले ये चीज़ सामने आएगी कि करुणा ही वो आधार है जो आपको नास्तिकता की तरफ लेके जाता है।
ये हो सकता है कि बहुत पहले जब समाज में लोग अ, गलत काम करते थे, तो मेबी शायद ये धर्म बनाए गए कि वो लोग अ, भगवान के डर से, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं फ़ियर ऑफ डिवाइन जस्टिस, तो उसके डर से ये धर्म बनाया गया कि भई तू अगर ये गलत काम करेगा तो नर्क में जाएगा, स्वर्ग में जाएगा, भगवान देख रहे हैं ये है।
हम्म।
लेकिन मेरा क्या मानना है कि इस चीज़ की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। कहने का मेरा मतलब है जैसे आप अगर रेड लाइट पे पहुँचे, तो ज़रूरी नहीं है कि वहाँ पे पुलिस वाला खड़ा हो तभी आप रेड लाइट को फ़ॉलो करोगे। पुलिस वाला ना भी खड़ा हो, तब भी आप अपने मन से उसको रेड लाइट को फ़ॉलो कर सकते हो, ग्रीन हुई तभी आप उसको क्रॉस करोगे। तो आप अपने अंदर एक प्रिंसिपल, एक अपने अंदर असूल, खुद अपने अंदर करुणा, ये खुद आपके अंदर की एक क्वालिटी होती है। उसके लिए आपको किसी दूसरी तीसरी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। और आज की डेट में तो बिल्कुल ज़रूरत नहीं है जहाँ पे मॉडर्नाइज़ेशन, साइंस और द कॉन्स्टिट्यूशन आ चुका है, रूल ऑफ द लॉ है, तो अ, हमें धार्मिक लॉ की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। और और वैसे भी इसका पर्दाफ़ाश हो चुका है कि ऐसा कुछ नहीं होता कि आपने अगर गलत कर्म करे तो आपको सज़ा मिलेगी।
और दूसरी बात, जो धार्मिक लॉज़ होते हैं ना, वो चेंज वो बिल्कुल जड़ जड़ होते हैं, वो वैसे के वैसे ही रहेंगे। अ, हज़ार साल पहले भी वो वैसे थे, आज भी वो वैसे ही हैं। भाई जो जो लॉ हम बनाते हैं, जो समाज बनाता है, जो लोकतंत्र में बनते हैं लोग, वो होते हैं फ्लेक्सिबल, वो समय के हिसाब से, ज़रूरत के हिसाब से चेंज होते हैं। जैसी अ, परिस्थिति होती है, जैसी लोगों की समाज की सोच होती है कि आज ये अन्याय है, जैसे एलजीबीटीक्यू जो होते हैं उन्हें भी न्याय की ज़रूरत है, तो आज उनके लिए भी न्याय बने, ठीक है। आज उन्हें भी पह अब काफ़ी टाइम पहले तक उन्हें भी इंसान की तरह नहीं देखा जाता था, लेकिन आज उन्हें भी अधिकार दिए जा रहे हैं। इसी तरह आज किसी से कोई दास प्रथा का काम नहीं ले सकता, दास प्रथा आज कायम नहीं रह सकती। और इसी तरह से जैसे नारियों को आप गुलाम नहीं रख सकते, उनके भी अधिकार हैं, उन्हें भी अधिकार बराबर के दिए हैं, उन्हें भी संपत्ति का अधिकार है।
आज के डेट में ना मतलब आज के डेट में अगर हम गांव-गांव में देखें या मतलब पूरे भारतवर्ष में लोग धर्म से अभी भी बहुत ज़्यादा जुड़े हैं, तो उनको वही भाषा समझ में आती है।
हुँ।
अगर अगर हमारे यहाँ अगर क्लाइमेट चेंज का अगर कोई इशू है तो उनको उसी भाषा में फिर सिखाने का एक तरीका हो सकता है।
हुँ। आ आप कहना चाहते हैं कि जिस भाषा में जिस भाषा में आप कहना चाहते हैं कि जिस भाषा में लोगों को बात समझ में आ रही है, आचार्य प्रशांत जी उसी भाषा में वो उनको बात समझा रहे हैं, ऐसा कह रहे हैं आप?
हम्म मुझे यही लग रहा है।
देखिए, मैं उन लोगों की साइकोलॉजी भी मैंने देखी है। एक्चुअल में पता नहीं आचार्य प्रशांत खुद को इतना अ, समझदार मानते हैं या मतलब दिखाते हैं, लेकिन इतनी छोटी-सी बात उनको क्यों नहीं समझ में आती कि एक्चुअल में जो धार्मिक लोग होते हैं ना, वो केवल तिनके के सहारे ढूँढते हैं। उनको आचार्य प्रशांत की बात में सिर्फ़ इतना मतलब समझ में आता है कि ये सनातन धर्म का झंडा ऊँचा कर रहे हैं। वो इसलिए साथ में खड़े हैं उनके। बाकी वो क्या बोलते हैं वो उनके कुछ भी पल्ले नहीं पड़ता। ये शर्तिया बात है और मेरी कई बार की आज़माई हुई बात है। उनका कोई मतलब नहीं है, उनको सिर्फ़ इतना मतलब है कि आचार्य प्रशांत हमारे सनातन धर्म का झंडा ऊँचा कर रहे हैं, हमारे उपनिषदों को, हमारे गीता को अ, सही साबित कर रहे हैं आज के दौर में, बस। नहीं चलिए मैं ब आपका चलो ये तर्क भी आपका मैं करता हूँ।
ठीक है सर।
आप कह रहे हैं कि वो और कोई तरीका नहीं है क्योंकि बाहर भारत के बहुत सारे लोग हैं वो साइंस को नहीं समझते, तो इसलिए उनको धार्मिक अ, तरीके से ही
अब जल्दी से हम लोग कैसे एजुकेट कर पाएँगे? हम लोग सबको इतना जल्दी एजुकेट नहीं कर पाएँगे ना, समय लगेगा धीरे धीरे सबको साइंस और चीजें सीखने में।
देखिए, इसमें ना क्या होता है देखिए, इसमें अ, क्या है कि कई चरण होते हैं, कई लो लोग अलग-अलग लेवल पर काम करते हैं। लेकिन जिस तरह के लोग, जिस तरह का यूथ उनके साथ जुड़ा हुआ है, वो पढ़ा-लिखा यूथ है, ये बात तो आप मानते हैं?
जी सर, मैक्सिमम लोग पढ़े लिखे ही हैं।
जिस तरह की हाँ, पढ़े-लिखे लोग हैं ना, जो पढ़े-लिखे लोग हैं और आप भी पढ़े-लिखे हैं, तो आपके अंदर इतनी कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि आप बिना धर्म का सहारा लिए उनको अपनी बात समझा सकें।
जी।
जो गाँव-देहात के लोग हैं, जो पढ़े-लिखे नहीं है उतना, उन वो तो आपकी बात वैसे भी नहीं समझने वाले। आप धर्म का नाम लेकर भी अगर उन तक बात पहुँचाओगे, तो भी वो बातें उनके पल्ले नहीं पड़ने वाली क्योंकि वो लोग तो उनके तो लेवल ही अलग है। तो कम से कम आप
उनको तो घर पे जाके
हरी भाई
तो एक बात
शाम को चूल्हा चूल्हा जलाना है, शाम को जाके चूल्हा जलाना है, उनको क्या लेना-देना क्लाइमेट चेंज से।
<clears throat> हरी भाई हरी भाई अरे उनको उनका आप आप अ, उसका जो घर है उनकी छत चेंज करनी है भाई, उनकी घर की छत चेंज करने के बारे में सोचे ना।
ठीक है, वो ज़्यादा बेहतर होगा।
कम से कम
उनके शाम को खाना बने, उनका चूल्हा-चौका ठीक-ठाक से हो जाए, राशन घर में आ जाए, महँगाई कम हो जाए, सरकारें क्या कर रही हैं और धार्मिक उन्मादी लोग क्या कर रहे हैं, इस पे ज़रा बोले ना, वो कास्टिज़्म जो एट्रोसिटीज़ इतनी हो रही है, उस पे बोले ना, वो कास्ट को डिफेंड करते हैं। मेरी तरफ से।
हमारे जो देश में ना सबसे बड़ी जो भूल होती रही है, वो यही है कि यहाँ पर कोई भी सच बोलने की हिम्मत नहीं करता।
हम्म।
अब आप आईआईटी, आईआईएम करके और अ, आईएएस के अ, एग्ज़ाम देकर भी अगर आपके अंदर इतनी हिम्मत नहीं आई और इतनी दुनिया भर की किताबें पढ़कर भी आपके अंदर इतनी हिम्मत नहीं आई कि आप खरा सच बोल सको, लानत है यार आपके ऊपर और जबकि आपको यूथ फ़ॉलो करता है।
जहाँ तक मुझे पता है सर, अर्पित सर उनको अच्छे से पता है कि गॉड जैसी कोई चीज शायद नहीं होती है, उनको मुझे लगता है अच्छे से पता है इस ये चीज।
Human sir
अरे तो बोलते क्यों नहीं भाई? खुला बोलो ना, क्यों डर डर लगता है?
human sir.
इतना डरपोक आदमी किसी का गुरु भी कैसे हो सकता है?
सर उनके सारे। हाँ, और सारे कन्फ्यूज़्ड आंसर है उनके।
ओशो को देखो आज से आज से 25-30 साल पहले 70s में वो बंदा इतना खुल के धर्म के ऊपर उसने अटैक किया है। आचार्य प्रशांत की हिम्मत है, उसका अगर 10% भी बोल जाए, आज की डेट में नहीं बोल पा रहा वो बंदा। मुझे इस बात को लेकर बहुत खुन्नस आती है उसके ऊपर। अबे तुम पढ़े-लिखे हो, तुमने अ, आईआईटी कर ली, तुमने आईआईएम कर लिया, तुमने अ, आईएएस निकाल लिया, तुमने ब दुनिया भर की किताबें पढ़ ली, उसके बाद भी तुम्हारी हिम्मत नहीं आ रही, उसके बाद भी तुम अपनी लीड पर खड़े नहीं हो पा रहे।
और भीख अलग मांगते हैं और भीख अलग मांग रहे हैं।
अरे डूब मरो जाके कहीं यार।
ह्यूमन सर दिखा दूं?
अ
ऐसे लोगों पे मुझे बहुत गुस्सा आती है, पढ़े-लिखे लोग होकर जो ऐसी पोंगापंती फैलाते हैं।
अच्छा, एक स- सदगुरु थे, उन्होंने भी सेव सोइल करके उन्होंने चलाया था, सेव सोइल करके प्रोग्राम चलाया था उन्होंने, लगभग तीस हजार किलोमीटर बाइक से चले थे।
बातें तो स्टार्ट उनकी सारी अच्छी होती हैं।
बाइक चलाई। <laughs> यही होता है।
जी। <laughs> वो यूरोप से लेकर इंडिया तक
देखो
It happens only in India.
आए थे।
देखो वो ये जो अवेयरनेस प्रोग्राम उन्होंने चलाया था कि मैं ऐसे फैलाऊँगा, मुझे मुझे मालूम नहीं उसका किस कितना फाइनल आउटकम क्या था, कितना रिज़ल्ट मिला।
सर ये देखिए, मैं अभी आचार्य प्रशांत जी को एक्सपोज करने जा रहा हूँ। आज तो सर ये दिखाना बनता है सर लोगों को।
हाँ जी, हाँ।
स्क्रीन आ रही है सर?
हाँ जी, आ रही है।
ये सर ये सारे मैसेजेस है ना, ये इतने सारे।
अगर हम आप लोग के साथ नहीं जुड़े रहते तो फिर हम भी उधर ही रह जाते।
<laughs> अच्छा, अच्छा, आप उधर से आ गए?
हरी भाई आप देखें सर, दिख रहा है ना सर? ये देखो भाई लोग, ये मुझे पच्चीस तेईस तारीख को मैसेज आया इनका, तेईस जुलाई को। तब से लेके हर रोज सुबह दोपहर शाम ये आचार्य प्रशांत जी के आप भीख मांगते देखिए। एक मैसेज भेजेंगे, उसके बाद क्या भेजते हैं, अधिक से अधिक योगदान करें, ये हुआ पहला मैसेज। उसके बाद ये देखिए दूसरा मैसेज, पढ़े और बांटे।
अ, आप लोग के वीडियोस तो देखते होंगे लोग, उनके संस्था के लोग।
हाँ, हाँ, हाँ।
हाँ, देखते हैं, बहुत गालियाँ देते हैं।
फल।
बहुत बहुत गलत।
नहीं मतलब जो
सौरभ ये
आपको सबसे ज़्यादा देखो
उनके अंदर काम कर रहे हैं।
सौरभ इस पे आज आचार्य प्रशांत फाउंडेशन इस पे क्लिक करके भी दिखा दो कि मतलब ऑथेंटिक चैट है।
हाँ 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 हाँ, ये ऑथेंटिक चैट है बिल्कुल। ये देखिए खुल गया सिम सिम। और सर ये देखिए डोनेट राशि देखिए, सीधा पाँच हजार दस हजार।
नहीं, ऊपर
और इस महीने में कितनी भीख मांगी?
और जानते हैं
छह लाख पचासी हजार भीख मांग चुके हैं, एक करोड़ का टारगेट है।
1 करोड़ रुपए चाहिए। एक 1 करोड़ ही है ना ये?
1 करोड़ है।
हाँ सर।
<clears throat> और इसमें वो प- जानते हैं क्या क्या उनका स्लोगन क्या होता है कि घर-घर उपनिषद पहुँचाने हैं। अब बताइए उपनिषदों से क्या जनता का भला होगा?
हाँ सर,
अरे घर-घर सिलेबस की बुक का एक बंडल भिजवा दो ना यार, वो
एक तरफ
बच्चों को पढ़ाई की किताबें दे दो।
ज़्यादा बेहतर है वो ज़्यादा बेहतर है ना।
वही मैं कह रहा हूँ कि एक तरफ साइंस का प्रचार कर रहे हैं, दूसरी तरफ उपनिषदों का, जो कि एकदम विरोधाभास है आपस में।
हाँ।
सर ये देखिए।
और फिर कहते हैं कि उपनिषद स- उपनिषदों से प्रेम सिखा रहे हैं। मेरे को यार एक ऐसा उसमें से श्लोक निकाल के दिखा दो जहाँ से आदमी प्रेम सीखता है।
हुँ।
कैसे सिखाते हैं उपनिषद प्रेम?
वैसे वैसे अर्पित जी इनके ग- धार्मिक ग्रंथों में बहुत प्रेम है वैसे।
नहीं, अरे वो वाला प्रेम।
वो <laughs>
<laughs> अच्छा ह्यूमन सर, मैंने इनसे सवाल, मैं इनसे सवाल पूछता हूँ क्या यार, मैं डिसएग्री करता हूँ, मैं सवाल पूछते रहता हूँ।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो मैंने सर ये एक बार बोल दिया कि भाई मैं नहीं खरीदूँगा तुम्हारी किताब, तो पता है क्या बोलते हैं? पहले तो बोलते हैं, ऊपर बोलते हैं ओके जी।
हुँ, हुँ।
उस मैंने तीन बार बोला कि मैं नहीं खरीदने वाला, फिर भी भीख मांगते हैं। अब ये देखिए, स्कूल में मिली एक डांट जो आचार्य जी को आज भी याद है। मैं तो कहता हूँ डांट नहीं, वो टीचर ने मार लगानी चाहिए थी अच्छे से। सर ये ये कारगिल दिवस पे भी इन्होंने बहुत ये किया था कि आर्मी के इससे सेंटिमेंट को ये करके। ये देखिए हर सर हर मैसेज में।
एक्चुअली ये लोग थोड़ा बहुत इमोशनल तरीके से ए, ए, लिखते हैं, मतलब जो भी चीजें आर्टिकल लिखते हैं।
हाँ, और सर ये देखिए, अच्छा, ये ये पूरी चैट।
हुँ। इनके जितने पोस्ट होते हैं वो पूरा आचार्य जी को अ, ऐसे छवि प्रस्तुत करते हैं जैसे आचार्य जी कितना महान काम कर रहे हैं और वो कितने कठिनाई में ये काम कर रहे हैं, वो कितन- उनके पास संसाधनों की कितनी कमी है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा दान करें ताकि आचार्य जी और बढ़िया से काम कर सकें।
हम्म।
ये ये इनका मार्केटिंग विंग होगा पूरा।
हाँ, पूरा मार्केटिंग है। और ये शुरू से ही, ये अब से नहीं आचार्य आचार्य प्रशांत को मैं अ, आई थिंक अ, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो अ, 2013 या 14 से जानता हूँ मैं और तब से जानता हूँ जबकि ये मेरे पास ही रहते हैं और इनका एक स्टॉल लगता था अ, मैं पिज़्ज़ा खाने गया था डोमिनोज़ के बाहर इन्होंने <chuckles> स्टॉल लगाया हुआ था।
हाँ सर, पूरा इनकी ब्रांच है।
मैंने कहा यार ये कौन-सा आचार्य आ गया? मैंने किताब उठा के पलटी, तो वहीं पर उनका जो संस्था का व्यक्ति खड़ा हुआ था उसने बताया कि ऐसे-ऐसे आचार्य जी हैं। तो उस समय क्या था कि ये अ, बुलाते थे अपने अ, जो सत्र थे उसमें मतलब कोई भी आ आ सकता था बिना किसी डोनेशन के। अब आजकल तो डोनेशन के बाद भी अ, बड़ा जाँच-परख होती है उसके बाद। तो मैंने तब देखा फिर उसके बाद उसने मेरा नंबर ले लिया और वो डेली मेरे को वही मार्केटिंग वाले मैसेज भेजा करता था।
अच्छा।
हाँ और सर अर्पित सर।
फिर एक दिन मैंने उसको परसाई जी की एक अ, वो <chuckles> वो वो थी उनकी एक लेख था वो मैंने फॉरवर्ड कर दिया उसको, टॉर्च वाला, आपने शायद पढ़ा हो।
हम्म।
तो उसके बाद से फिर उसके मैसेज आने बंद हो गए।
<laughs> हाँ सर।
अच्छा हरि भाई वैसे वापस आ चुके हैं जहाँ तक मुझे उम्मीद है, क्यों हरि भाई?
जी जी, मतलब मैं तो छह हजार रुपये डोनेट करके चला आया हूँ।
ओके, ठीक है, बहुत शुक्रिया।
चलो सस्ते में छूट गए।
हाँ, ज़्यादा दिन बने रहते तो ओके, थैंक यू सर आपका।
ठीक है सर, ठीक है सर, फिर
ओके।
थैंक यू हरि जी।
से आऊँगा कभी कोई और टॉपिक मिला तो। थैंक यू आप लोग का बहुत
हाँ जी, ज़रूर, कोई कोई दिक्कत
ये आपका नाम है हरि?
बहुत धन्यवाद।
जी जी मेरा नाम हरिशंकर है। अब क्या ही बताएँ <laughs> मेरा नाम में ही हरिशंकर है।
अच्छा, अच्छा। अच्छा।
कोई बात नहीं, हम हम आप डोंट वरी हम आपको आड़ी वाली कहानी नहीं सुनाएँगे।
अभी एक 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 बात मैं आपको बताऊँ, जितने भी हमारे जो भगवान के नाम है ना आजकल, वो आजकल आप देखोगे लोग रखते नहीं है नाम। वो सारे नाम ना आजकल नौकरों को दे रखे हैं।
हुँ, हुँ।
अरे मेरे घर वाले परेशान हो गए कह रहे हैं कि भाई तुम्हारा नाम हरिशंकर है तुम ये, ये कैसे विरोधी हो सकते हो।
हाँ।
आप एक काम करें, हरिशंकर से मुझे याद है आप हरिशंकर परसाई जी को ज़रूर पढ़ें।
ना। हाँ। <laughs>
हम्म, उनके कविताएँ काफी रोचक है।
चलिए, बहुत
Human sir ready.
ठीक है सर आप लोग को नमस्कार।
शुक्रिया। जी, जी।
थैंक यू, नमस्कार।